बड़ी पुरानी कहावत है, सदा के दुखिया और नाम चंगेज खान। कुछ ऐसी ही स्थिति इस वक्त पाकिस्तान के साथ हो रही है। पाकिस्तानी सेना के चीथड़े उड़ रहे हैं। पिछले तीन दिन से कोहराम मचा है पाकिस्तान के अंदर। जानेंगे क्या है मामला। तो वहीं दूसरी तरफ़ इतिहास में पहली बार भेज रहा है अमेरिका अपने बॉम्बर्स को भारतीय सेना के लिए। जानेंगे जियोपॉलिटिक्स में क्या कुछ चल रहा है। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। इस वक्त पाकिस्तान में ना एक उथल पुथल सी मची हुई है और इस उथल पुथल के बीच में पाकिस्तान जैसे फैसले ले रहा है, उसे देखकर यही लगेगा कि ये खुद से चाह रहा है कि अब इसके राज्य और प्रांत कट कट कर अलग हो, अब ये और बोझ नहीं सह सकता है। इसके अंदर ताकत ही नहीं बची है अपने प्रांतों को समेट कर रखने की। और ऐसा मैं क्यों कह रही हूँ? ऐसा मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि हाल ही में हमने POK के लिए कहा कि हमें एक कॉरिडोर बनाना है शारदा पीठ के लिए, और ये बात अमित शाह ने कही। अमित शाह ने ये बात कही और POK की संसद में ये प्रस्ताव पारित भी हो गया, यानी शारदा पीठ से लेकर जम्मू कश्मीर तक एक कॉरिडोर बनने की बात तय हो गई। माने कि कहीं ना कहीं POK की राजनीति अब चाह रही है कि वो भारत के साथ जाए। कारण भी है साफ। कारण इसलिए साफ है क्योंकि स्क्रीन पर आप देख सकते हैं तालिबान वाले नियम पाकिस्तान लागू कर रहा है POK के ऊपर। अब यहाँ पर तालिबान वाले नियमों के तहत पाकिस्तान ने लड़कियों को, औरतों को बुर्का पहनना, हिजाब पहनना अनिवार्य कर दिया है। अब सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि POK के लोगों को एक कार्ड दिखाना होगा जिसका नाम है NADRA ID card. NADRA ID card रहेगा तभी ये माने जाएँगे कि पाकिस्तानी नागरिक हैं। अब ये क्या मामला है तो आपको बता दें, जिस तरीके से हमारे यहाँ आधार कार्ड होते हैं ना, वैसे ही यहाँ पर इन्होंने एक नादरा कार्ड बनाकर रखा हुआ है जिसका पूरा नाम है native of the former state of Jammu and Kashmir. अब इसे ये आईडी के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। 6 मार्च पाकिस्तानी एजुकेशन डिपार्टमेंट के द्वारा ये नियम लागू किया गया कि अब POK में हिजाब पहन के ही लड़कियां निकलेंगी और स्कूल वगैरह भी जाएंगी तो हिजाब पहन के ही जाएंगी। खैर, आप सोचेंगे इतने सारे नियम ला रहा है POK में पाकिस्तान, तो कुछ ना कुछ कर भी रहा होगा, कुछ मदद भी कर रहा होगा, POK का उत्थान भी कर रहा होगा। तो यही तो सबसे बड़ी समस्या है, किस तरीके से POK को तालिबान बना रहा है पाकिस्तान। और जहां तक बात है इन लोगों को रोजगार या खाने पीने की समस्या, तो ये समस्या तो जन्मजात है। इस मामले में पाकिस्तान मानता ही नहीं है कि पाकिस्तान की जिम्मेदारी है कि पाकिस्तान इनकी सुख सुविधाओं का ध्यान रखे। खैर, और सिर्फ इतना ही नहीं, अब तो पाकिस्तान ने ये कहा है कि पाकिस्तान पूरे पाकिस्तान में चलाएगा ऑपरेशन ऑल आउट, और इस ऑपरेशन के तहत जितने भी ऐसे उग्रवादी समूह है, उन सबको वो हटाएगा और इसके लिए साउथ वजीरिस्तान को, खैबर पख्तूनख्वा को, इन सबको निशाने पर ले रहा है। अब जैसे ही ये खबर निकल कर आई है, जो वहाँ के कबीलाई लोग हैं वो भी उतर आए हैं प्रदर्शन में और कह रहे हैं कि ये तो बहुत गलत हो रहा है, आप ऑल आउट के नाम पर, आतंकवादियों के नाम पर आम लोगों के ऊपर जुल्म ढाओगे। हालांकि इसी तरीके का एक कालिख पोत दिया था POK की एक्टिविस्ट ने जब वो यूएन पहुंची थी। यूएन में पाकिस्तान की पोल पट्टी खोल दी थी POK की इस एक्टिविस्ट ने और कहा था कि जिस तरीके से होता है नरसंहार, जिस तरीके से मानवाधिकार का हनन होता है, वैसा कभी भी पहले नहीं देखा गया है। POK में खास तौर पर पाकिस्तान बिल्कुल भी ध्यान नहीं देता है और मानवाधिकार का लगातार उल्लंघन होता रहता है। बाकी पाकिस्तान में कहीं भी कुछ भी देखें आप, लेकिन POK की जगह में आपको मानवाधिकार का उल्लंघन साफ-साफ दिखेगा। ये है पाकिस्तान की स्थिति। ऐसी स्थिति में पाकिस्तान के अंदर तो विस्फोट होना तय ही है और वही चीजें हो रही है। अब तो लगातार तीन दिन से पाकिस्तान के अंदर विस्फोट हुए जा रहे हैं। अब तीसरे दिन पाकिस्तान के क्वेटा में एक पुलिस वाहन को निशाना बनाया गया और इस निशाने के तहत उड़ा दिया गया पुलिस वाहन को। कहा जा रहा है कि चार लोगों की तो मौके पर ही मौत हो गई है और कम से कम पंद्रह से ज्यादा घायल हो गए हैं। अब ये आधिकारिक आंकड़ा है, ये आंकड़ा और भी ज्यादा बढ़ेगा क्योंकि जो लोग अस्पताल पहुंचाए गए हैं उनके लिए अभी यही कहा जा रहा है कि उनकी स्थिति बेहद खतरनाक है और कभी भी कुछ भी हो सकता है। खैर, जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं दूसरी तरफ कुछ घटनाएं जियोपॉलिटिक्स में ऐसी हो रही हैं जिसकी बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी। फ्रांस ने चाइना के पास जाकर न जाने क्यों ये सिद्ध किया कि अब यूरोप को दूसरों के मामले में नहीं पड़ना चाहिए, यानी यूरोप धीरे-धीरे अमेरिका से पल्ला झाड़ रहा है। यूरोप और चाइना अपने रिश्ते ठीक-ठाक करना चाह रहे हैं। फ्रांसीसी राष्ट्रपति का ये कदम पहले तो समझ में नहीं आया कि फ्रांसीसी राष्ट्रपति ऐसा कर क्यों रहे हैं, लेकिन ताइवान मामले में यूरोप तो पीछे हो गया, पर जिस तरीके के हालात बने थे, जापान और अमेरिका ये पीछे नहीं आए। जापान ने भी अपने फाइटर जेट भेज दिए चाइना के खिलाफ, तो वहीं अमेरिका ने अपने युद्धपोत और डिस्ट्रॉयर को रवाना कर दिया। न सिर्फ रवाना कर दिया बल्कि चाइना के द्वीप को घेरना भी शुरू कर दिया, जिसकी उम्मीद नहीं की थी चाइना ने। चाइना को बंद करना पड़ा अपना युद्धाभ्यास और कहना पड़ा कि जो हम करना चाहते थे वो हो गया है। पर इस वक्त अमेरिका का सहारा आप देखिएगा तो कुछ ही देश बचे हैं। यूरोप ने अमेरिका का साथ लगभग छोड़ देना शुरू कर दिया है और अब भारत, जापान ऐसे देशों पर भरोसा करने लगा है अमेरिका। और इसके तहत अमेरिका चाइना के खिलाफ भारत की मदद चाहता है और भारत को भी कहीं ना कहीं अमेरिका की मदद चाहिए चाइना के खिलाफ। जितने ज़्यादा दोस्त हों उतना ही अच्छा है। इसी चीज़ को लेकर भारत और अमेरिका में एक युद्धाभ्यास का आयोजन किया जा रहा है, जिसके बारे में पहले ये कहा गया कि अमेरिका की तरफ से एफ फिफ्टीन ई एक्स आएगी और खास तौर पर ये जो युद्धाभ्यास होगा ना, ये युद्धाभ्यास माउंटेन वॉरफेयर को लेकर होगा। यानी अगर पर्वतों पर ये लड़ाई होती है तो फिर वो लड़ाई कैसे लड़ी जाएगी। अमेरिका रियल टाइम डेटा भी साझा कर रहा है भारत के साथ और ये भारत को बहुत ज्यादा मजबूती देगा अगर युद्ध शुरू होता है तो। पर इतिहास में पहली बार भारत ने युद्धाभ्यास के लिए अपने बी वन बॉम्बर्स को भेजने का फैसला लिया है। यानी ये जो युद्धाभ्यास होगा, ये युद्धाभ्यास जबरदस्त होगा, ये तो तय लगता है। वैसे आपको क्या लगता है, भारत अमेरिका के साथ जाकर सही कर रहा है या नहीं? comment कर अपनी राय जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।